नमस्कार, स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज हम डिस्कस करने वाले हैं अपनी Geography की थर्ड वीडियो, जिसके अंदर हम क्वेश्चंस देख रहे थे। पिछली दो वीडियो के अंदर हमने देखा था कि भारत की लोकेशन, फिर उसके बाद कौन-कौन से राज्य जो हैं वो किन देशों के साथ सीमा साझा कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा सीमा साझा कौन से देश के साथ भारत करता है, सबसे कम किसके साथ करता है, पाक स्टेट क्या है, ये सारी चीज़ें हमने पिछली वीडियो के अंदर देखी थी, पिछली दो वीडियो के अंदर। और एक अलग से प्लेलिस्ट बना रखी है, तो वहाँ पर आप जाके Geography के नाम से, तो वहाँ पर आप जाके इन दोनों वीडियोज़ को देख सकते हैं। और आज इस Video में हम क्या करने वाले हैं, इस Video में हम करने वाले हैं पर्वत, पर्वत, पर्वत से रिलेटेड दर्रा और यहाँ पर झील, इन चीजों को हम इस Video के अंदर कवर करेंगे, या फिर कहीं इनसे रिलेटेड जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन देखने वाले हैं, जो प्रीवियस ईयर्स में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं उनको हम कवर करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है कि झीलों के अध्ययन को क्या कहते, क्या कहा जाता है। झीलों के अध्ययन को लिम्नोलॉजी कहते हैं। देखो लिम्नोलॉजी कह लो या फिर सरोविज्ञान कह लो, ये दोनों एक ही नाम है। क्लियर। अब इसके अंतर्गत जो है यानी लिम्नोलॉजी या सरोविज्ञान के अंदर झीलों का अध्ययन भी करते हैं, तालाबों का अध्ययन भी करते हैं, नदियों का भी करते हैं, नम यानी जो आर्द्र भूमि होती है उनका अध्ययन भी इसी चीज के अंदर किया जाता है। तो एक क्वेश्चन हो गया जिसके अंदर आपको लिम्नोलॉजी और सरोविज्ञान के बारे में पता चला। सेकंड क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से विषम पद का पता लगाइए। देखिए आपने रीजनिंग देखी ना, रीजनिंग में होता है कि एक ऑप्शन ऐसा दे देते हैं कि उसके अंदर ओड चीज जो है वो आपको छांटनी होती है, सेम यही है। ऐसी कोई चीज है जो इसमें ओड है वो आपको छांटनी है, डेल्टा है या चाप झील है या विसर्पण है या बॉल्सोन है, तो आपका आंसर हो जाएगा बी, बॉल्सोन। क्यों भाई? क्योंकि ये मरुस्थलीय भाग है। क्लियर, मरुस्थलीय भाग है, बाकी जो है वो मैदानी भाग है, तो इसलिए बी इसका आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। थर्ड क्वेश्चन कह रहे हैं कि निम्नलिखित में से किस स्थल को यूनेस्को की विश्व विरासत की स्थलों की सूची में शामिल किया गया है? तो इसमें किसमें किया गया है भाई? इसका आंसर हो जाएगा सुंदरवन नेशनल पार्क। तो सुंदरवन नेशनल पार्क यहां पर आता है, तो इसको क्या है, विश्व यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों की सूची में शामिल किया गया है। और इस सूची के अंदर जो है वो केवलादेव राष्ट्रीय पार्क को, काजीरंगा नेशनल पार्क, मानस वन्य जीव अभ्यारण्य, ये सारे क्या हैं, 1985 को इनको कब कर लिया गया था, विश्व विरोध विश्व विरासत धरोहर में इसको शामिल कर लिया गया था। अब अच्छा, नंदा देवी राष्ट्रीय अभयारण्य को 1988 में शामिल सम्मिलित किया गया था। विश्व धरोहर की सूची में वर्तमान में भारत के सात तो प्राकृतिक स्थल हैं, 30 सांस्कृतिक हैं और एक मिश्रित स्थल शामिल है। क्लियर, टोटल हो गए इसके अंदर 38।
अब फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है? फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है कि जोजिला दर्रा किसको जोड़ता है? अब यहाँ पर आपके सामने मैप भी लगा हुआ है, ये रहा यहाँ पर जोजिला दर्रा है, जोजिला दर्रा श्रीनगर और लेह को जोड़ता है। तो आपके सामने ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे ए। तो जोजिला दर्रा तो अविभाजित, जो अभी मतलब यहाँ पर अविभाजित लिखा गया क्योंकि क्वेश्चन जो है वो 2010 में पूछा गया था। 2019 में आपको पता है कि जम्मू कश्मीर और लद्दाख तो है दो अलग अलग यूनियन टेरिटरीज जो बन गई हैं। इसकी जो लेंथ है यहाँ पर लिखी भी हुई है 14.15 किलोमीटर है जो। अब यहाँ पर जो है ये एक तरीके से मतलब कि ये जो पास एक टनल गुजरती है यहाँ से उसका जोजिला टनल। अब ये जो है इसकी ऊंचाई क्या है, 11,578 फीट इसकी ऊंचाई हो जाती है। अब फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, फिफ्थ क्वेश्चन कह रहा है कि कुल्लू घाटी किसके बीच स्थित है। अब यहाँ पर आपके सामने मैप है, देखिए ये जास्कर रेंज होगी, यहाँ पर ग्रेट हिमालयन रेंज होगी, यहाँ पर पीर पंजाल रेंज होगी, यहाँ पर धौलाधर रेंज होगी। अब यहाँ पर आपने देखा ना, ये पीर पंजाल और धौलाधर, पीर पंजाल और धौलाधर के बीच में ही कुल्लू और मनाली है। तो ये जो है घाटी जो है वो एक तरीके से पीर पंजाल और धौलाधर के बीच में स्थित है। अब कुल्लू घाटी किसके बीच में स्थित है आप यहाँ पर पता लगा सकते हो, धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में, तो डी इसका आंसर हो जाएगा। अगला पूछा गया है सिक्स्थ क्वेश्चन, कुल्लू घाटी इनकी पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है। फिर से वही क्वेश्चन है, किसके बीच में स्थित है भाई? धौलाधर और पीर पंजाल के बीच में। क्वेश्चंस आए हुए हैं, ये सी एच एस एल के अंदर आया हुआ है, ये सी पी ओ के अंदर आया हुआ है, सारे जो है प्रीवियस ईयर से रिलेटेड क्वेश्चन है। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में स्थित दर्रे हैं, देखिए कुछ इंपॉर्टेंट जो दर्रे यहाँ पर लिखे हुए हैं, ये देख बारालाचाला हो गया, ये रोहतांग हो गया, ये बेबसा हो गया, ये सिपिकला हो गया, तो काफी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर आपसे पूछा है सिपकिला, सिपकिला जो हो गया ये रहा यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, तो ये हिमाचल प्रदेश में है, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। काफी इंपॉर्टेंट है, सतलज नदी इसी दर्रे से प्रवेश कर रही है भारत के अंदर। अब आते हैं पालघाट, निम्नलिखित में से किन राज्यों को जोड़ता है? पालघाट जो है वो यहाँ पर पड़ता है, ठीक है, यहाँ पर पालघाट पड़ता है। तो पालघाट जो है वो केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। पड़ता कहाँ पर है? वेस्टर्न घाट की तरफ में पड़ता है, और किसको जोड़ रहा है? केरल और तमिलनाडु को ये आपस में जोड़ रहा है, तो इसका ध्यान रखना है अपने को। आगे नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है कि पीपली घाट दर्रा किस पर्वत पर्वतीय भाग में स्थित है? तो ये है अरावली, अरावली रेंज के अंदर स्थित है ये, तो आंसर हो जाएगा आपके सामने डी। टेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि देखिए इनमें से जो झील है वो कौन से राज्य में आती है, आपको उसका बताना है। पुलिकट झील कहां पर आती है, चिल्का झील कहां पर आती है, वुलर झील कहां पर आती है, या सांबर झील कहां पर आती है? देखिए सांबर झील आती है राजस्थान के अंदर, वुलर झील कहाँ आती है? वुलर झील आती है कश्मीर के अंदर, चिल्का झील कहाँ आती है? उड़ीसा के अंदर, पुलिकट झील कहाँ आती है? ये तमिलनाडु के अंदर। तो आपका आंसर हो जाएगा ए, यहाँ पर दिया भी हुआ है। और फिर से यही बात लिखी गई 31 अक्टूबर 2019 को अब ये जिला नहीं एक यूनियन टेरिटरी हो गया जम्मू कश्मीर, इसका ध्यान रखना है।
इलेवेंथ क्वेश्चन, इलेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है कि किस हिमालय चोटी को सागरमाथा भी कहा जाता है। देखिए सागरमाथा माउंट एवरेस्ट को कहते हैं। ये जो नेपाल में आता है, नेपाल में इसको माउंट एवरेस्ट नहीं बल्कि सागरमाथा के नाम से पुकारा जाता है, तो इसका ध्यान रखना है। मल्टीटास्किंग यानी SSC मल्टीटास्किंग के अंदर ये 2013 के अंदर क्वेश्चन पूछा गया था। विश्व की सबसे ऊंची चोटी यही है। सेकंड चोटी जो है वो K2 है। हिमालय की सबसे पूर्व चोटी कौन सी है? देखिए हिमालय की सबसे पूर्व चोटी, देखिए हिमालय को अगर ऐसे बांटा जाए ना तो ऊपर नॉर्थ, नीचे साउथ, इधर वेस्ट और इधर ईस्ट। तो अगर आप ईस्ट में चलो तो सबसे ईस्ट में चलती है ये नामचा बरवा। नामचा बरवा जो अरुणाचल प्रदेश में सबसे ऊंची चोटी यही है, जिसकी ऊंचाई कितनी है, 7756 मीटर है। अब गॉडविन ऑस्टिन क्या है? देखिए गॉडविन ऑस्टिन एक तरीके का एक पर्वत है, ये एक चोटी है, शिखर है। तो ये जो है वो पीओके यानी पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में आता है, लेकिन वो भारत का ही हिस्सा है। तो पूछा जाएगा कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी, वो K2 या फिर कहीं गॉडविन ऑस्टिन। इसके दो नाम है, K2 या गॉडविन ऑस्टिन। अब यहाँ पर भारत का सबसे ऊंची चोटी, विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी यही है। तो आपके सामने आंसर हो जाएगा यहाँ पे थर्टीन का बी, भारत की सबसे ऊंची चोटी K2 यानी गॉडविन ऑस्टिन है, जिसकी ऊंचाई कितनी है, 8611 मीटर है। अब ये जो है वो जम्मू कश्मीर के काराकोरम श्रेणी में आती है। इंपॉर्टेंट है, कौन सी श्रेणी में आती है, काराकोरम। ये काराकोरम यहाँ होगी, लद्दाख यहाँ होगी, जास्कर यहाँ होगी, तो इंपॉर्टेंट है। अब दूसरी सबसे ऊंची चोटी है विश्व की ये। फोर्टीन क्वेश्चन वही वही है कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, K2। Fifteenth question, fifteenth question कह रहा है कि कौन सा पर्वत हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है। अब आप देखें तो कुनलुन हो गया, ये रहा यहाँ पर कुनलुन हो गया, ये पर्वत श्रृंखला का अंग है। हिंदकुश हो गया, हिमालय पर्वत श्रेणी का अंग हो गया। काराकोरम हो गया, ऑब्वियसली वो हो गया, हिंदकुश हो गया, काराकोरम हो गया, कुनलुन हो गया। तो एक चीज बचती है यहाँ पर अरावली। तो ये जो है वो हिमालय श्रेणी का या हिमालय श्रृंखला का अंग नहीं है। अरावली कहाँ पड़ता है, ये रहा अरावली। सिक्सटीन्थ क्वेश्चन, सिक्सटीन्थ क्वेश्चन में है निम्नलिखित में सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला कौन सी। देखिए सबसे पुरानी पर्वत श्रृंखला जो है वो है अरावली यहाँ पर। तो आपके सामने ऑप्शन हो जाएगा, अरे चल रहा है नहीं चल रहा, डी क्लियर। सबसे पुरानी श्रृंखला के रूप में किसको माना जाएगा यहाँ पे, अरावली को। और अरावली पर यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, गुरु शिखर, ये इंपॉर्टेंट है। सेवनटीन क्वेश्चन पूछा गया है कि इनमें से कौन सा मोड़दार, मोड़दार पर्वत का एक उदाहरण है। मोड़दार पर्वत यानी कि उदाहरण नहीं है, मोड़दार पर्वत का उदाहरण नहीं है। तो यानी जो ये यहाँ पर आप देखें ना माउंटेन के जो टाइप आपने देखा है ऐसे, जब दो प्लेट आपस में टकरा रही हैं, जो ये टकराती हैं तो वैसे इस शेप में आती हैं, तो इसको मोड़दार पर्वत कहा जाता है। तो यहाँ पर जो है वो कौन सा नहीं है, तो वो है अरावली। अरावली क्या है, एक अवशिष्ट पर्वत है, क्लियर यहाँ पे। और बाकी जो ये हो गया, रॉकी हो गया, हिमालय हो गया, एंडीज हो गया, ये जो है वो मोड़दार पर्वत के उदाहरण हैं।
एटीन क्वेश्चन पे आते हैं। एटीन क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न हिमालय यानी लेसर हिमालय और डैश के बीच में स्थित लंबवत घाटी को दून के नाम से जाना जाता है। अब निम्न हिमालय यानी लेसर हिमालय हो गया, लेसर हिमालय और यहाँ पर शिवालिक हो गया, तो यहाँ पर जो घाटी है, यहाँ पर जो घाटी है तो उसको दून के नाम से जाना जाता है। कौन सा है यहाँ पे? यहाँ पे तो हो गया दून, जैसे, जैसे हो गया ना वो देहरादून हो गया, इस द्वार भी कहा जाता है, हरिद्वार हो गया, तो ये यहीं पर स्थित है। तो किस किस के बीच में स्थित है? ऊपर तो लेसर हिमालय हो गया, नीचे कौन सी होगी? नीचे होगी शिवालिक की, ठीक है, शिवालिक रेंज होगी यहाँ पर, इसका ध्यान रखना है। ये यहाँ पर जो है दून या द्वार के नाम से जाना जाता है इन दोनों के बीच में, जैसे देहरादून हरिद्वार हो गया। अब होता है ग्रेटर हिमालय का दूसरा नाम क्या है, काफी इंपॉर्टेंट है। ग्रेटर हिमालय का जो दूसरा नाम है वो हिमाद्री है। सह्याद्री जो है वो पश्चिमी घाट को कहा जाता है, सह्याद्री जो है वो पश्चिम घाट को कहा जाता है। हिमाद्री सह्याद्री काफी इंपॉर्टेंट है, ये चीजें पूछा जाता है बार बार। ट्वेंटी क्वेश्चन कह रहा है कि सतलज और काली नदी के बीच में स्थित हिमालय के भाग को डैश कहा जाता है। देखिए ये रही काली न, ये रही काली नदी, ठीक है, ये काली नदी है और ये सतलज है। तो यहाँ पर आप देखिए ना रीजनल क्षेत्र के अकॉर्डिंग जो हिमालय को बांटा गया है, पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। तो ये पूछा गया है कि देखिए काली नदी और सतलज के बीच में कौन सा है? कुमाऊं हिमालय। और यहाँ पर अगर आपसे पूछे काली और तीस्ता नदी के बीच में कौन सा है, तो नेपाल हिमालय है। तो ये पूछा जाता है कि कौन सी नदी के बीच में है। सतलज और इंडस यानी सिंधु नदी के बीच में कौन सा? पंजाब हिमालय। तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं। अब यहाँ पे पूछा गया सतलज और काली नदी के बीच में, तो सतलज और काली नदी के बीच में तो कुमाऊं हिमालय हो गया, तो सी इसका आंसर हो गया। क्लियर यहाँ पर। और ये उत्तराखंड क्षेत्र तक विस्तृत है, नंदा देवी, बद्रीनाथ, केदारनाथ, त्रिशूल आदि इसी क्षेत्र के अंदर हैं। क्लियर यहाँ पे। अब आते हैं नाग तीबा और महाभारत जो पर्वत श्रृंखलाएं हैं वो किसके अंदर हैं भैया, वो कौन से हिमालय के अंदर आती हैं? वो आती हैं लेसर हिमालय के अंदर। क्लियर, लेसर हिमालय के अंदर आते हैं। और इसका क्षेत्र शिवालिक, शिवालिक दक्षिण हिमालय भाग और उत्तर हिमालय भाग आते हैं। ये कहाँ तक फैला हुआ है? ये पंजाब के, पंजाब, कुमायूं, नेपाल, असम, इन हिमालय तक ये फैला हुआ है। क्लियर। अब आते हैं ट्वेंटी क्वेश्चन। अब इसमें पूछा गया था कि सह्याद्री पर्वत श्रृंखला मतलब पर्वतमाला भी कहा जाता है, यानी किसको कहा जाता है सह्याद्री? तो ये सह्याद्री कहा जाता है पश्चिम घाट को। अभी बताया ना मैंने पश्चिमी घाट को अभी थोड़ी देर पहले। हिमाद्री क्या कहा जाता है? ग्रेटर हिमालय को। सह्याद्री किसको कहा जाता है? पश्चिम घाट को। तो और पश्चिम घाट को इन मतलब कि डिवाइड कर रखा है नॉर्दर्न वेस्टर्न घाट, सेंट्रल वेस्टर्न घाट और सदर्न वेस्टर्न घाट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ पर इसमें जो एक चीज है, इसको सह्याद्री तो कहा ही जाता है, इसकी 1600 किलोमीटर इसकी लेंथ है टोटल, यहाँ से स्टार्ट होते हैं 1600 किलोमीटर तक आते हैं। अब यहाँ पर जो है एक तरीके से ध्यान रखना, ये कोंकण तट होता है, ये मालाबार तट होता है, पश्चिम घाट के अंदर ही पड़ते हैं ये चीजें। और यहीं पर ये एक पाल घाट भी है, जो पाल घाट जो है वो केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है, इसको इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है याद रखने के लिए है। अब यहाँ पर जो है आपको बताएं जो उत्तरी, उत्तरी जो है, उत्तरी सह्याद्री, यहाँ पर शुरू होता है। देखिए उत्तरी सह्याद्री, मध्य सह्याद्री और दक्षिण सह्याद्री तीन हिस्सों में बांट दिया है। उत्तरी सह्याद्री कहाँ से शुरू होता है? ताप्ती नगर, ताप्ती नदी से शुरू होता है और मालप्रभा नदी के उद्गम स्थल तक जाता है। क्लियर। और मध्य सह्याद्री कहाँ से शुरू होता है? मध्य सह्याद्री जो है वो माल मालप्रभा नदी के उद्गम स्थल से स्टार्ट होता है और पालघाट के दर्रे तक जाता है। पालघाट दर्रा कहाँ है? केरल के अंदर, जहां पर जो केरल और तमिलनाडु को जोड़ता है। ठीक है, अब यहाँ पर पालघाट दर्रे से शुरू होकर दक्षिणी सह्याद्री शुरू होता है। दक्षिणी सह्याद्री पालघाट दर्रे से शुरू होकर कन्याकुमारी तक फैला हुआ है। तो इंपॉर्टेंट चीजें हैं। दूसरा नाम यहाँ पर ये कोंकण तट हो गया, ये जो है मालाबार तट हो गया, और ये तो वेस्टर्न घाट हो गया। वेस्टर्न घाट के उधर जो है वो यहाँ पर इस साइड जो है एक तरीके का ईस्टर्न, यहाँ पर पूर्वी घाट है। पूर्वी घाट को यहाँ पर कोरोमंडल तट भी कहा जाता है। थर्टीन ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पूछा गया है कि सह्याद्री पर्वत श्रृंखला का अन्य नाम क्या है। देखिए सह्याद्री पर्वत श्रृंखला का अन्य नाम क्या है? पश्चिमी घाट है। क्लियर। तो सह्याद्री, हिमाद्री, कोंकण तट, मालाबार तट, कोरोमंडल तट, इन चीजों को हमने याद रखना है। ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन पे आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है। अब यहां पर आपके सामने देखा कि महादेव की पहाड़ियां मैकाल पहाड़ी के पश्चिम में। अब यहां पर आप देखो जरा, ये रही महादेव की पहाड़ियां, ये महादेव की पहाड़ियां, ये मैकाल रेंज होगी यहाँ पर। तो मैकाल रेंज का अगर मैं बताऊं तो ये होगी यहाँ पर नॉर्थ, ये हो गया साउथ, ये हो गया वेस्ट, ये हो गया ईस्ट। तो वेस्टर्न साइड में पड़ता है। तो अब यहाँ पर पूछा जाए, देखा जाए तो ऑप्शन में महादेव की पहाड़ियां मैकाल पहाड़ियों के पश्चिम में, बिल्कुल सही, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। यहाँ पे पंचमढ़ी इसी पहाड़ी पर है। क्लियर। अभी आपको मैप में दिखाऊंगा उसको मैं। भारत का सबसे ऊंचा पठार कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा पठार है लद्दाख का पठार। इसको ध्यान रखना है, ये जो तिब्बत का पठार होता है ना, उसी का एक तरीके का ये भाग है जो तिब्बत का पठार है, जिसकी ऊंचाई जो लगभग 5000 मीटर से भी अधिक है, चांगथांग इलाका है, जो भारत तक के लद्दाख तक फैला हुआ है। अब लद्दाख जो आपको पता है कि यूनियन टेरिटरी बन गया है। अच्छा, प्राकृतिक मार्ग उपलब्ध कराने वाले पर्वत के किस अंतराल यानी गैप को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता है? एक आपने सुना होगा कि जो दो पर्वत के बीच में जो जगह होती है जहां से हम आसानी से आ जा सकते हैं, तो उसको कहते हैं पास, यानी हिंदी में कहेंगे उसको दर्रा। क्लियर। तो इसका आंसर हो जाएगा आपके सामने सी। सत्ताईसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि प्रायद्वीपीय भारत की उच्चतम चोटी क्या है, कौन सी है प्रायद्वीपीय भारत की? प्रायद्वीप का मतलब होता है ना पेनिनसुलर, जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो, तो इसलिए प्रायद्वीप उसे कहा जाता है। तो इसका आंसर है यहाँ पे अन्नाईमुड़ी। अन्नाईमुड़ी जो काफी इंपॉर्टेंट है, 2695 मीटर इसकी हाइट है। डोडा बेटा यहीं पर है, 2637 है। यहाँ पर पलानी है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट है, 2640 है। ये सारी जो तीनों की तीनों जो है चोटियां काफी इंपॉर्टेंट है। तो प्रायद्वीपीय भारत या फिर कहूँ दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अन्नाईमुड़ी है। अब ये डोडा बेटे जो है ये नीलगिरी पहाड़ी में है, इसका इंपॉर्टेंट है। डोडा बेटा कहाँ पर है? कहाँ पर है ये? नीलगिरी पहाड़ी के अंदर है।
नीलगिरी के दक्षिण में, नीलगिरी के दक्षिण में अन्नाईमली पहाड़ी में स्थित है। कौन सी? अन्नाईमुड़ी। डोडा बेटा जो है वो इसकी दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? 2637 है। यह नीलगिरी पहाड़ी में है। इंपॉर्टेंट है, नीलगिरी पहाड़ी में कौन सा है? डोडा बेटा है। ध्यान, ये इस चीज का ध्यान रखना, कहीं सोचो कि अन्नाईमुड़ी नीलगिरी के अंदर है, नहीं वो नहीं है, नीलगिरी के दक्षिण में है। यहाँ नीलगिरी की पहाड़ियां होंगी, इसके साउथ में पड़ती है अन्नाईमुड़ी। अब यहाँ पर अन्नाईमुड़ी आती कौन सी रेंज के अंदर है? पश्चिम घाट में, और पश्चिम घाट को सह्याद्री भी कहा जाता है। क्लियर। अनाईमुड़ी शिखर कहाँ स्थित है? देखिए फिर से क्वेश्चन पूछा गया कि अनाईमुड़ी कहाँ पर है, क्या वो सह्याद्री के अंदर है या नीलगिरी पहाड़ियों के अंदर? नहीं, नीलगिरी पहाड़ियों के अंदर नहीं है। तो इसके अंदर कंफ्यूजन हो जाती है क्योंकि नीलगिरी यहीं पर ही आ गया तो बच्चा सोचेगा नीलगिरी यहीं है तो यहीं पर ही आएगा, नहीं, वो सह्याद्री यानी पश्चिम घाट के अंदर आता है। डोडा बेटा इसको इंक्लूड किया जाएगा नीलगिरी पहाड़ी के अंदर। अब आपको पता है यहाँ पर क्या है, एक पाल घाट भी है, फिर से बता रहा हूँ, यहाँ पाल घाट भी है जो किसको जोड़ता है? केरल और तमिलनाडु को। क्वेश्चन आता है कि ट्वेंटी नाइन्थ, निम्नलिखित में से सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? अब यहाँ पर आपके सामने ये जो इंपॉर्टेंट जो पर्वत हैं वो आपको याद करने पड़ेंगे कि कौन कौन से पर्वत की क्या क्या ऊंचाई है। तो नंगा पर्वत हो गया 8126, जो सबसे ज्यादा इन जो ऑप्शन दे रखे हैं इसके अंदर, SSC सेक्शन ऑफिसर के अंदर आया था 2006 में। नंदा देवी आता है इसके बाद 7817 मीटर के अंदर है ये। कामेत है 7756 और कुनलुन है 7167। तो काफी इंपॉर्टेंट है ये चीजें। अब आते हैं अगले क्वेश्चन के ऊपर, थर्टी क्वेश्चन। तीसवें क्वेश्चन के अंदर पूछा गया कि कौन सी पर्वत श्रेणी भारत में स्थित है, भारत के अंदर स्थित है। देखिए अराकान योमा, साल्ट रेंज और सुलेमान। ये जो सुलेमान हो गया और साल्ट रेंज हो गया, ये पाकिस्तान के अंदर आती हैं। अराकान जो है वो म्यांमार बॉर्डर की तरफ पड़ जाती हैं, तो ये वो नहीं है। तो पीर पंजाल आपको मैंने दिखाया था, पीर पंजाल कहाँ पर पड़ रहा है, जो आपको ग्रेटर हिमालय देखा था, ग्रेटर हिमालय के जस्ट नीचे पीर पंजाल हो गया, वो सी चीजें थी, तो उसके अंदर था। तो इसमें ऑप्शन हो जाएगा आपके सामने डी। और ये जो हो गया अराकान योमा म्यांमार के अंदर, साल्ट रेंज पाकिस्तान और सुलेमान जो है वो पाकिस्तान के अंदर आ जाती हैं। थर्टी वन क्वेश्चन के ऊपर देखते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि किस पर्वत स्थल को सतपुड़ा की रानी कहा जाता है? तो इसका आंसर होता है पंचमढ़ी। तो पंचमढ़ी को क्या कहा जाता है? सतपुड़ा, क्योंकि इसकी काफी ज्यादा सुंदर है इलाका, इसलिए सतपुड़ा की रानी भी इसको कहा जाता है। बत्तीसवां क्वेश्चन क्या कह रहा है कि लोकटक झील जिस पर जल विद्युत परियोजना का निर्माण किया गया था किस राज्य में स्थित है? तो ये रही हमारे जो सेवन सिस्टर जिसके नाम से जाना जाता है, पिछली वीडियो हमने कवर भी की थी। सेवन सिस्टर में जो मणिपुर है, मणिपुर में ही यहाँ पर एक लोकटक झील है, तो ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर मणिपुर। लोकटक झील एक है, लोकटक एक क्या है? झील है। <laughs> क्वेश्चन ऐसे पूछे गए हैं तो इंपॉर्टेंट है सारी की सारी चीजें। लोनार झील कहाँ पर स्थित है? लोनार झील कहाँ पर है भैया? महाराष्ट्र के अंदर है। महाराष्ट्र में कहाँ है? बुल्ढाना, बुल्ढाना जिले में ये स्थित है। खारे पानी की एक झील है, इंपॉर्टेंट है, खारे पानी की, मीठे पानी की सारी चीजें पूछी जाती हैं।
सबसे बड़ी मानव निर्मित झील कौन सी है? गोविंद सागर है। कि कैसे बनी थी भैया? भाखड़ा बांध के कारण इसका निर्माण हुआ था। क्लियर। यहाँ पे नागा खासी गारो पहाड़ियां स्थित हैं, कहां पर हैं? देखिए गारो खासी जयंतियां, ये जो पहाड़ियां हैं पूर्वांचल के अंदर पड़ती हैं, पूर्वांचल पर्वतमाला के अंदर पड़ती है। पूर्वांचल इसलिए कहा जाता है कि वो पूर्व में पड़ जाते हैं, तो इसलिए पूर्वांचल के नाम से इसको जाना जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। थर्टी सेवन क्वेश्चन है, शिव समुद्रम जो वाटरफॉल है वो किस नदी के किस नदी के मार्ग में पाया जाता है? शिव समुद्रम जो है वो कावेरी नदी के मार्ग में पाया जाता है। ये जो अगली वीडियो आएगी ना जिसके अंदर हम अलग से इन वाटरफॉल को भी और जो रिवर है वहां पर करने वाले हैं, तो वहां पर रिवर्स को मैं दिखा दूंगा और वहां पर जो वाटरफॉल है वहां पर भी हम इस चीज को कवर कर लेंगे, इसलिए यहाँ पर मैं मैप नहीं लेके आया उसका। तो अगली वीडियो के अंदर या उससे अगली वीडियो के अंदर ये दो वीडियो और आने वाली है जिसके अंदर हम वो इंडिया का जो ड्रेनेज सिस्टम है उसको करेंगे, जहां पर हम रिवर को एक एक करके रिवर उनकी जो ट्रिब्यूटरीज हैं उन सब चीज़ों को हम देखेंगे, कौन सी नदी जो है वो कौन से सागर में गिरती है, सारी चीज़ें हम कवर करने वाले हैं। तो अगली वीडियो में हम चीज़ों को इनको विद मैप के साथ कर लेंगे। अच्छा, फिर पूछा गया है कि थर्टी एट क्वेश्चन में शिव समुद्रम किस नदी पर बनाया गया वाटरफॉल है, कौन सी नदी आ जाएगी यहाँ पर? डी, कावेरी। अच्छा, कहाँ पर पड़ती है? कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ पे? मांड्या जिले में। क्लियर यहाँ पे। अच्छा, बलतोड़ा जो ग्लेशियर है वो कहाँ पर है? बलतोड़ा ग्लेशियर कहाँ पर है? तो आपके सामने सारे ग्लेशियर मैं यहाँ पर लेकर आया हूं। अब आप देखेंगे तो यहाँ पर ये रहा बलतोड़ा, तो बलतोड़ा यहाँ पर पड़ता है। तो ऊपर की तरफ देखिए पामीर का पठार तो यहाँ पर आ जाता है, पामीर का पठार यहाँ पर आ जाता है, शिवालिक तो आपको पता है यहाँ पर आ जाती है, आल्प्स यहाँ पर है नहीं, काराकोरम में एक बचा, तो काराकोरम की रेंज में ही आता है बलतोड़ा। क्लियर। तो ए इसका आंसर हो जाएगा काराकोरम। और यहीं पर जो ग्लेशियर है, बियाफो हो गया, सियाचिन हो गया, हिस्पार हो गया, ये सभी यहीं पर ही हैं। क्लियर यहाँ पे। अब यहाँ पर लाफो, सियाचिन, ये सारी की सारी चीजें मैंने आप लोगों को यहाँ पर दे रखी हैं। हिस्पर हो गया, काफी इंपॉर्टेंट है चीजें। चालीसवें क्वेश्चन कह रहा है कि भारत का सबसे ऊंचा जो वाटरफॉल है वो किस राज्य के अंदर है? भारत का सबसे ऊंचा जो वाटरफॉल है वो कर्नाटक के अंदर है, जिसका नाम है कुंचिकल। अब ये कुंचिकल जो है वो 455 मीटर ऊंचा है, इंपॉर्टेंट है, कर्नाटक राज्य में है, क्या नाम है? कुंचिकल है। अब अगला पूछा गया था कि भारत में सबसे ऊंचा वाटरफॉल कौन सा है, लेकिन यहाँ पर ऑप्शन में ध्यान देना है कि ऑप्शन में कुंचिकल नहीं है, तो इसमें पूछा गया है कि शिमसा, कोटालस, कोटालम, हागेनकल, जोग कौन सा है? तो भैया इसके अंदर जोग है, इसका ध्यान रखना है क्योंकि यहाँ पर कुंचिकल नहीं पूछा है, कुंचिकल है नहीं, इसलिए आपका आंसर बदल जाएगा। तो इंपॉर्टेंट है ये चीजें कि जो इसमें जो ऑप्शन दिए गए हैं तो इसके अकॉर्डिंग तो भैया जोग हो गया, या इसको दूसरा नाम बोला जाता है गरसोप्पा, अब यहाँ पर इसकी जो ऊंचाई है दो सौ तिरपन मीटर है। कहाँ पर है? कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ पर है? शिमोगा के अंदर। कौन सी नदी के किनारे? शरावती नदी के किनारे पर स्थित है। तो इंपॉर्टेंट होगी कौन कौन सी भैया? जोग होगी। जोग को दूसरा नाम गौरसप्पा हो गया। कितनी ऊंचाई है? दो सौ तिरपन मीटर है। कौन से राज्य में आता है? कर्नाटक में। कर्नाटक में कहाँ पर? शिमोगा में। कौन सी नदी पर? शरावती के नदी के, शरावती नदी पर स्थित है। क्लियर यहाँ पे। लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है? कुंचिकल है, ये ध्यान रखना है। जोग वाटरफॉल किस नदी पर है? देखिए फिर से पूछा गया कौन सी नदी पर है? शरावती नदी के ऊपर। सबसे ऊंचा, सबसे ऊंचा भारतीय वाटरफॉल कौन सा है? देखिए इसमें कौन कहीं ऑप्शन है नहीं, लेकिन इस बार जोग नहीं गौरसप्पा दे दिया तो यहाँ पर इसका ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा। तो इंपॉर्टेंट है, सारे के सारे क्वेश्चन कैसे भी घुमाकर वो पूछ सकता है। अब यहाँ पर वन लाइनर के अंदर हम देख लेते हैं, अरावली और विंध्य पर्वतमाला के बीच कौन सा पठार है? मालवा का पठार है। पश्चिम घाट को डैश के नाम से भी जाना जाता है, क्या भैया? सह्याद्री, यह हमने चीजों को देखा है। भारत में ताजे पानी का प्रमुख स्रोत क्या है? भूजल है। कुछ स्थानों पर जो भौमजल स्तर के नीचे जो स्थित कठोर जो चट्टान होती हैं उन परतों के बीच में जो संचित भौमजल होता है उसको क्या कहा जाता है? उसको जल भर कहा जाता है। वर्तमान में भारत का कौन सा स्थान सफेद पानी के नाम से जाना जाता है? भैया वो सियाचिन। सतपुड़ा हो गया, पश्चिमी घाट हो गया, पूर्वी घाट हो गया, अरावली में से किसको सह्याद्री के नाम से जाना जाता है? पश्चिम घाट को जाना जाता है। फोसा मैग्ना एक तरीके की भूमि है, तरारी निम्न भूमि है। नंदी पहाड़ियां जो है वो कहाँ पर है? नंदी पहाड़ियां कहाँ पर है? कर्नाटक में है। नीलगिरी पहाड़ी, कार्डेमम की पहाड़ी, पालनी पहाड़ी, अन्नामलाई पहाड़ी में से कौन सी पहाड़ी भारत के सबसे दक्षिण में स्थित है? वह कार्डेमम की पहाड़ी। लघु हिमालय श्रेणी के ढालों पर मिलने वाले छोटे-छोटे घास को जम्मू कश्मीर में क्या कहा जाता है? मर्ग कहा जाता है। पूछा जाता है कि ये तो हमने अभी भारत के देख रहे हैं, वर्ल्ड में जाएंगे तो वर्ल्ड में जो घास होती है वो अलग-अलग नाम से पुकारे जाती है। तो बुर्जिला दर्रा किस राज्य के अंदर है? वो जम्मू कश्मीर के अंदर है। मेघालय की उच्च भूमि संरचना एवं उत्पत्ति की दृष्टि से किसका भाग है? प्रायद्वीपीय पठार का भाग है। कार्डेमम पहाड़ियां कहां पर स्थित हैं? केरल के अंदर है, ठीक है, सबसे दक्षिण के अंदर है ये। हिमालय की तलहटी श्रृंखला को किस नाम से जाना जाता है? शिवालिक के नाम से जाना जाता है। उत्तर पश्चिम भारत में स्थित पर्वत है अरावली। गिरनार पहाड़ियां कहां पर स्थित हैं? गुजरात के अंदर है। हिमालय की उत्पत्ति किसके कारण हुई थी भैया? टेथिस सागर था, उसके भूसन्नति के कारण हुई थी। लोकटक झील कहां पर है? मणिपुर के अंदर है। हमने ये चीजें देखी विद मैप में। हिमालय पर्वत श्रृंखला किस प्रकार की पर्वत श्रृंखला है? वलित पर्वत श्रृंखला है, फोल्डेड माउंटेन हो गया वो। काली और तीस्ता नदी, ये देखिए हमने कराया था ना, काली और तीस्ता नदी के बीच के भाग को क्या कहा जाता है? नेपाल हिमालय कहा जाता है। नेपाल हिमालय था, कुमाऊं हिमालय था, पंजाब हिमालय था, ये मैप में था।
हैदराबाद और सिकंदराबाद के बीच कौन सी झील है? हुसैन सागर है, काफी इंपॉर्टेंट है। ये सारे जो क्वेश्चन है वो पूछे गए हैं, ऐसा नहीं है कि वन लाइनर है तो इसमें पूछे नहीं गए, सारे पूछे गए क्वेश्चन है। अच्छा, कोलेरू झील किस भारतीय राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश के अंदर है। छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची चोटी क्या है? पारसनाथ है। पटकई पहाड़ियां किन पर्वत श्रृंखलाओं के बीच से संबंधित है? पूर्वांचल से। तीस्ता दिहांग नदी के बीच आने वाले हिमालय को, ये मैंने करवाया था, उसे आसाम हिमालय कहा जाता है। डैश हिमालय, डैश के बाद हिमालय दक्षिण की ओर एक तीखा मोड़ बनाते हुए भारत की पूर्वी सीमा के साथ फैल जाता है। दिहांग, दिहांग महाखंड। नाथुला दर्रा डैश में स्थित है, सिक्किम के अंदर है ये। कौन सी भारतीय झील भारत के लैगून झील के रूप में प्रसिद्ध है? चिल्का झील है। नंदा देवी चोटी किस राज्य के अंदर है? उत्तराखंड के अंदर है। उत्तर और दक्षिण भारत को कौन सी पर्वत श्रृंखला अलग करती है? तो विंध्या, विंध्य पर्वत श्रृंखला। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम छिन्न अंग वाली भारतीय महिला कौन सी? अरुणिमा सिन्हा थी। माउंट एबू जो एक पर्वत स्थल है, कौन सी पर्वत श्रृंखला पर स्थित है? अरावली के अंदर है। नैनीताल, शिमला, सिक्किम, माथेरन में से कौन सा भारत के लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है? नैनीताल लेक डिस्ट्रिक्ट के रूप में जाना जाता है। हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? उसे कहा जाता है शिवालिक, यानी खत्म होने के कगार। पश्चिम और पूर्वी घाट का मिलन कहां पर होता है? नीलगिरी पहाड़ियों पर होता है। कर्नाटक स्थित जो जोग, जो वाटरफॉल है वो किस नदी पर है? कावेरी पर। यहां पर पूछा गया है भारत की सबसे लंबी झील कौन सी है? वेम्बनाड झील है। वह पठार कौन सा है जिसमें पश्चिम और पूर्व दोनों ओर बहने वाली जल निकास प्रणाली है? मालवा है। पर्वतों की लगातार श्रृंखला कौन सी है जिसकी उत्पत्ति भारत के समुद्री सीमा के लगभग जो पैरेलल है वो है पश्चिम घाट। क्लियर यहाँ पे। तो ये तो थे आज के क्वेश्चन Geography के, काफी इंपॉर्टेंट है, जिसमें हमने पर्वत, दर्रे, झील ये देखे हैं। आने वाली वीडियो के अंदर हम ड्रेनेज सिस्टम, एग्रीकल्चर, ये सारी चीज़ों को हम अलग-अलग करके इन चीज़ों को हम देखने हैं। मृदा होगी, जलवायु होगी भारत की, अभी पहले इंडिया की चलेगी, इन चीज़ों को देखेंगे। अच्छा, पीडीएफ जो है सबको पीडीएफ चाहिए होती है कि पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी? पीडीएफ आपको टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जो जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। और साथ ही साथ भैया इतनी मेहनत है तो थोड़ा बहुत लाइक, सब्सक्राइब, ये चीज़ें तो बनती ही हैं। तो बस आज के लिए इतना था। Thank you for watching this video.